आज सीधा सवाल संडे स्पेशल में मैं बात करने वाला हूं एकता की, एकजुटता की और राजनीति की भी। अब दरअसल बचपन में आपने, मैंने, हम सबको पढ़ाया गया, वो स्कूल में एक पाठ पढ़ाते थे ना कि भाई लकड़ी है, उसकी टहनियां हैं, अलग अलग रखोगे वो तोड़ सकते हो, गट्ठड़ बना दोगे तो वो टूटेगा नहीं। तो भाई साथ एकजुट रहोगे तो कोई आपका बाल बांका नहीं कर सकता। अब दरअसल यही पाठ सत्ताधारी BJP पूरे देश को पढ़ा रही है। दिलचस्प बात इसमें यह भी है कि चुनाव सर पर हैं, Maharashtra में भी चुनाव है, झारखंड में भी है, उत्तर प्रदेश में भी नौ सीटों पर होने थे, दस में नौ सीटों पर विधानसभा के उपचुनाव होने वाले हैं। और राजनीतिक चक्रव्यूह में फंसे योगी आदित्यनाथ ने इन शब्दों का सबसे पहले इस्तेमाल किया था छब्बीस अगस्त को आगरा में। तब वो बोले थे कि बटेंगे तो कटेंगे, एक रहो, एक रहेंगे तो नेक रहेंगे, सुरक्षित रहेंगे और समृद्धि की पराकाष्ठा को पहुंचेंगे। यूपी में सिर्फ तैंतीस सीट जो आई BJP की, उनतीस सीटों का नुकसान हुआ दो हज़ार उन्नीस के मुकाबले, तो योगी आदित्यनाथ की कुर्सी पर भी तलवार लटकी हुई थी। उस संदर्भ में कुछ बयान उन्होंने दिए, लेकिन अब इस बयान को पहले प्रधानमंत्री, उसके बाद सरसंघ चालक और संघ में अब नंबर दो दत्तात्रेय होसबाले भी पाठ के रूप में आपको, मुझको, हम सबको पढ़ा रहे हैं। बाईस तारीख को पिछले महीने की, सितंबर, हरियाणा में चुनाव थे, असंध में अपनी बात को दोहराया था योगी आदित्यनाथ ने। उन्होंने कहा Congress हमेशा बांटने का काम करती है, इसीलिए हमें सब सतर्क रहना है, हमें ना बटना है ना ही कटना है। प्रधानमंत्री मोदी पांच अक्टूबर को थाने Maharashtra में थे। देखिए उस वक्त हरियाणा में चुनाव और Maharashtra में चुनाव होने हैं, तो इस महीने की शुरुआत में प्रधानमंत्री बोले Congress जानती है उनका वोट बैंक तो रहेगा, बाकी बंट जाएंगे। फिर छह अक्टूबर को नागपुर में mohan bhagwat बोले भाषाई, जातीय और क्षेत्रीय विवादों को मटा मिटाकर हिंदू समाज को अपनी सुरक्षा के लिए एकजुट होना होगा। फिर नौ अक्टूबर को प्रधानमंत्री दिल्ली में बोले Congress की नीति है एक जाति को दूसरी जाति से लड़ाओ, Congress जानती है कि जितना हिंदू बटेगा उतना ही उसका फायदा होगा। और कल छब्बीस अक्टूबर को मथुरा, उत्तर प्रदेश के मथुरा में दत्तात्रेय होसबाले, जो सरकार्यवाह भी हैं आरएसएस के, यानी कि नंबर टू हैं, वो कहते हैं हिंदू समाज एकता से नहीं रहेगा तो इतिहास क्या कहता है, मुद्दा यही है, अगर हम जाति समाज क्षेत्र के भेद करेंगे तो कटेंगे ही।
अब देश एकजुट हो, हम धर्मनिरपेक्ष देश हैं, ये हमारी उद्देशिका, preamble, introduction to the constitution जो है वो कहता है। और जो हम गीत गाते थे बचपन से सुनाया जा रहा है, ये भी सिखाया जा रहा है, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई हम सब हैं भाई भाई, तो सबको एकजुट रहना होगा। गंगा जमनी तहजीब की भी जो बात की जाती थी, अब वो हिंदू मुसलमान के चश्मे में हो गया कि हिंदू एकता जरूरी है। और आरोप ये लग रहा है कि तुष्टिकरण की राजनीति Congress हमेशा करती आई है और इसमें सच्चाई भी है। एक वोट बैंक उन्होंने बनाकर रखा, तो वो हिंदू मुस्लिम अपनी कन्वीनियंस के लिए करती है। और भाई हिंदू तो बट जाते हैं, मुसलमान बटते नहीं हैं। पर यहां कोई बहुत ही नेक विचारों का प्रकटीकरण BJP भी नहीं कर रही, वो भी विशुद्ध राजनीति कर रही है। यह दरअसल मंडल कमंडल की राजनीति का एक और चेहरा है कि हिंदू हिंदू बनकर रहेगा, कमंडल तो BJP को फायदा है और मंडल हावी हो जाएगा, यानी कि जाति उभरने लगेंगी, जो 2024 के लोकसभा चुनाव में उभरती दिखी भी कि भाई आरक्षण खत्म हो जाएगा, संविधान बदल दिया जाएगा। वो लाल किताब लेकर जो राहुल गांधी चले, उसने एक और नैरेटिव, एक और समानांतर धारा भी बही उसमें, और BJP को नुकसान हुआ। तो मंडल मजबूत ना हो, कमंडल की राजनीति हिंदुत्व के रूप में क्या BJP कर रही है? और क्या ये Maharashtra में सफल होगा? अब Maharashtra में जिस तरह के बयान आ रहे हैं, पलटवार विपक्षी खेमे से भी अब होने लगा है। जयंत पाटिल ने आज कहा, हिंदू इस तरह के बहकावे में नहीं आएंगे क्योंकि लोग समझ गए हैं कि चुनाव के वक्त BJP को हिंदुत्व की याद आती है। याद तो Congress वालों को भी आती है, जनेऊधारी अपने आप को बताने लगते हैं। राहुल गांधी भी सोमनाथ मंदिर भी जाते हैं, हनुमानगढ़ी भी जाते हैं। तो ये धर्म की राजनीति भी लगातार हो रही है क्या? sanjayraut ने कल क्या कहा, योगी जी अयोध्या और चित्रकूट नहीं बचा पाए। ये दुखती रग है BJP की 2024 का जो चुनाव आया। यहां आकर भड़काऊ बयानबाजी करेंगे, ये Maharashtra है, ना कोई बटेगा और ना ही कोई कटेगा। जबकि अखिलेश यादव इसको एक और जामा पहना रहे हैं। वो कह रहे हैं बटेंगे तो कटेंगे, इसलिए पीडीए परिवार भी नहीं बटेगा। वो नारा आपके लिए लगा रहे हैं कि पीडीए परिवार के लोग बटना मत, वो पिछड़ा दलित और अल्पसंख्यक की अपनी राजनीति, वो जो समीकरण साधा जिसके चलते सैंतीस सीटें जीतने में कामयाब हुए अखिलेश यादव उत्तर प्रदेश में, उसी को आगे बढ़ा रहे हैं।
एमवाई से उन्होंने अपना दायरा आगे बढ़ाया है। सालों तक मुस्लिम यादव एक गठजोड़ की राजनीति वो करते आए हैं, लालू प्रसाद यादव ने भी की, यह भी एक हकीकत है। और इसीलिए पिछड़ी जातियों को लामबंद करने के लिए BJP ने, खास प्रधानमंत्री ने, प्रधानमंत्री 2014 से पहले ये बातें नहीं करते थे कि मैं पिछड़ी जाति से आता हूं। 2013 में जब वो चेहरा बने तो वो देश को ये बताने में भी पीछे नहीं हटे कि वो पिछड़ी जाति से आते हैं। और जी उनतीस उनतीस मंत्री पिछड़ी जाति के रखे गए मोदी मंत्रिमंडल में। दलित को राष्ट्रपति बनाया, फिर आदिवासी को राष्ट्रपति बनाया। आज जब दत्तात्रेय होसबाले कहते हैं अगर हम जाति समाज क्षेत्र के भेद करेंगे तो कटेंगे ही, ये तो BJP भी करती आई है। यह सहूलियत की राजनीति हो रही है क्या? और दरअसल कौन बांट रहा है या बांट सभी रहे हैं? और ये आपके मेरे हर देशवासी के लिए एक बड़ी चुनौती है कि भाई हमें बंटना नहीं है। हिंदू समुदाय बट रहा है, हिंदुस्तानी बट रहे हैं, हमारा समाज बट रहा है या देश बट रहा है, और फायदा किसका हो रहा है? चुनावी फायदे के लिए हम खुद को भी कमजोर करने के लिए क्या तैयार हो जाते हैं? ये कड़वा सवाल इतने दिनों से कटेंगे तो बटेंगे की बात हो रही है, इसकी तह में हम जाने को तैयार क्यों नहीं हैं? जाने की जरूरत है क्या इसकी तह में? चर्चा को आगे बढ़ाऊं, आज के अहम सवाल को आपके सामने पेश करूं, उससे पहले देखिए शुरुआत कैसे हुई इस सिलसिले की और अब ये कहां तक पहुंच गया।
राष्ट्र तब सशक्त होगा जब हम एक रहेंगे, नेक रहेंगे। बटेंगे तो कटेंगे, बटेंगे तो कटेंगे, एक रहेंगे तो नेक रहेंगे।
Congress की नीति है हिंदुओं की एक जाति को दूसरी जाति से लड़ाओ। Congress जानती है कि जितना हिंदू बटेगा उतना ही उसका फायदा होगा।
हिंदू समाज एकता से एकात्मता से नहीं रहेगा तो मुद्दा क्या है, स्पिरिट यही है। हम जाति भाषा प्रांत के अगड़ा पिछड़ा भेद से हम करेंगे तो, तो हम कटेंगे।
और इसमें कहीं ना कहीं जातिगत जनगणना का सवाल भी बड़ा अहम हो जाता है। जेडीयू ने तो ये करवाई भी है, अहम घटक है एनडीए का, लेकिन जातिगत जनगणना से पीछे हट जाती है BJP. और संघ का भी ये मानना है काफी हद तक कि इससे समाज की जो खाई है वो और चौड़ी होगी, इसे पाटने की जरूरत है। जातिगत जनगणना से जाति की पहचान को बढ़ावा मिलेगा। अभी उसके अंदर बहुत सारे बदलाव भी आएंगे जैसे जैसे राजनीति के मुद्दे बदलते हैं। ऐसे में आज का सीधा सवाल, बटेंगे तो कटेंगा ना, कटेंगा का नारा कौन कर रहा बंटवारा, और चुनावी शोर, इसीलिए हिंदुत्व पर जोर। चर्चा में मेरे साथ देश के वरिष्ठतम पत्रकार हैं और विश्लेषक, किसी भी राजनीतिक दल के किसी भी नुमाइंदे को मैंने आज न्योता नहीं दिया है। केजी सुरेश हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं, राजनीतिक विश्लेषक हैं, संघ से जुड़े हुए भी हैं, आज पहली बार मेरे कार्यक्रम में आ रहे हैं। राकेश शुक्ला हैं, किसी परिचय के मोहताज नहीं। अभय दुबे वरिष्ठ राजनीतिक विश्लेषक, दिबांग दबंग दिबांग सालों से देश की राजनीति की नब्ज टटोलते आए हैं। इसके अलावा विनोद शर्मा इस पैनल में सबसे तजुर्बेकार पॉलिटिकल एडिटर हैं हिंदुस्तान टाइम्स के, और Congress से भी लंबे समय तक जुड़े रहे राजनीतिक विश्लेषक हैं। पंकज शर्मा इस चर्चा में जुड़ चुके हैं।
ABP NEWS आपको रखे आगे।